दोस्तों crypto currency YouTube channel trade for profit में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त निज़ाम, एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूं। आज की इस वीडियो में बात करेंगे ethereum के प्राइस के बारे में और बात साथ में बात करेंगे सैंडबॉक्स के बारे में। दोनों ही cryptocurrency में एक ब्रेकआउट देखने को मिला है बड़े टाइम फ्रेम पर, तो समझेंगे, देखेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि इससे कितना फ़ायदा उठाया जा सकता है। तो चलो दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले सैंड की अपडेट करेंगे और एक दिन मैंने सैंड को wazirx पर डेली अपडेट के लिए भी आप लोगों को बताया था, उसमें भी अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था लोगों को। लेकिन अभी एक बड़े लेवल का ब्रेकआउट किया है और यहाँ पर बात करेंगे कि प्राइस अगर यहाँ से ब्रेकआउट किया है, रिटेस्ट भी कर चुका है, तो प्राइस कहाँ तक जा सकता है, उस पर बात करेंगे। ध्यान से देखिएगा वीडियो को। और उनसे रिक्वेस्ट है कि जो लोग नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना। हमारे द्वारा, हमारे चैनल के माध्यम से आपको टाइम टू टाइम ज़बरदस्त अपडेट दी जाती है। तो चलो दोस्तों यहाँ पर वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर देख सकते हैं सैंड बॉक्स का वन डे का चार्ट है और ये जो येलो कलर की एक लाइन है यहाँ पर, इसको अगर हम देखेंगे वीकली चार्ट पर तो ये एक वीकली लेवल था, वीकली एक हाई लेवल था जिसको प्राइस ने ब्रेक किया है बखूबी और प्राइस उसके ऊपर क्लोज भी किया है। यानी लास्ट वीक की जो कैंडल क्लोज हुई थी इसके ऊपर क्लोज हुई थी। अभी की आज की कैंडल, मतलब इस वीक की जो कैंडल है वो थोड़ा सा यहाँ पर मामला ऊपर नीचे रीटेस्ट करता हुआ दिख रहा है। अगर हम इसको फोर आवर्स पर देखेंगे इस लेवल को तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। देखो यहाँ पर ब्रेकआउट मिला, नीचे गया है इसी पर पॉइंट पर और ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है थोड़ा सा। तो यहाँ पर होता यही है कि जब कोई लेवल ब्रेक होता है तो इतनी तेज़ी से प्राइस ऊपर नहीं भागता है, रिटेस्ट कर लिया है, कंफर्मेशन यहाँ पर हो गई है। अब हमें कंफर्मेशन क्या लेनी है, देखो यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ है जो मैं बताता हूँ वह आपको जल्दी कहीं पर इतनी आसान करके नहीं बताया गया जाएगा। अब देखो ये हाई बन रहा है, ठीक है, मोटा मोटा ये हाई बन रहा है। प्राइस ने इस लेवल को ब्रेक किया है, ये वीकली लेवल है, ठीक है, इसको ब्रेक कर दिया, क्लोजिंग उसके ऊपर दे दी, मैंने आपको दिखा दिया। अब समझना चीज़ को, प्राइस ने रिटेस्ट कर दिया, प्राइस ने वापस इस लेवल को तोड़ने की कोशिश की। हमारी एंट्री कब बनेगी? हमारी एंट्री बनेगी दोस्तों अब 1.13 के ऊपर। अगर इसके ऊपर प्राइस आता है तब हमारी एंट्री बनेगी। लेकिन देखो अभी क्या कर रहा है, अभी अगर देखो एक बाइंग एंट्री ये बन सकती है, एक बाइंग एंट्री यहाँ पर बन सकती है। अगर प्राइस ये तो गिर रहा है, गिर के अगर नीचे आ जाता है इस लेवल तक, यानी अट्ठासी सेंट पर भी एक एंट्री बन सकती है। तो इसमें ऐसा करना कि चार पार्ट्स कर लेना अपनी कैपिटल के, कुछ पार्ट्स को यहाँ पर बाई कर लेना, थोड़ा सा ऊपर प्राइस जब चलने लगे तो थोड़ा सा बाई कर लेना। फिर यहाँ पर जो ये लेवल टूटता है तो यहाँ पर एक पार्ट से और उसके बाद थोड़ा बहुत और बाई कर लेना। तो फोर पार्ट्स में आप बाइंग कर लोगे तो आपका रेट भी एवरेज हो जाएगा अच्छा खासा और अच्छा रिटर्न आपको दे सकता है। देखो डेली चार्ट पर अगर बात करते हैं तो अब बात करते हैं कि प्राइस देखो कहाँ तक जा सकता है। प्राइस यहाँ पर दोस्तों हम देखते हैं ऊपर अगर 1.13 को ब्रेक करता है, फिलहाल तो देखो 88 सेंट तक आ सकता है, अभी फ़िलहाल आ सकता है और 88 सेंट पर हमारी एंट्री बन सकती है। थोड़ा सा डिप में आ जाने दो तब बाई कर लेना। तो 1.35, 2.10 और 3 यूएसडीटी।
तो एक अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है यहाँ से। अगर यहाँ से यहाँ तक भी हमें प्रॉफिट मिल जाता है तो लगभग 200% का प्रॉफिट हमें हो सकता है। तो अच्छा खासा रिटर्न, रिटर्न देगा क्योंकि वीकली लेवल ब्रेक हो रहा है और वीकली लेवल पर जब कोई cryptocurrency ब्रेक होती है, देखो ये वीकली लेवल है, यहाँ पर इसने ब्रेक करके ये क्लोजिंग दे दी है, ये कैंडल ऊपर नीचे कर रही है। इस लेवल पर भी ब्रेकआउट पे हम एंट्री लेंगे और अगर हमें 88 सेंट के आसपास मिलता है तो थोड़ी बहुत एंट्री लेंगे। देखो ये रिस्की भी हो सकता है क्योंकि ब्रेकआउट हुआ है, कंफर्मेशन अभी उतनी अच्छे से नहीं मिली है। अगर आरएसआई को हम देखेंगे तो आरएसआई ने यहाँ पर 40 के लेवल को ऑलमोस्ट टेस्ट करने के बाद आरएसआई ऊपर चल रही है और प्राइस भी ऊपर जा रहा है। तो मैं भी प्राइस अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है आने वाले कुछ वक्त में। अच्छा कॉन्सेप्ट है, एक गेमिंग क्रिप्टो टोकन है और अच्छा अभी नया क्रिप्टो टोकन है, उतना प्राइस नहीं है लेकिन आने वाले वक्त में अच्छा खासा प्राइस देखने को इसका मिल सकता है। तो सैंड की डिटेल्स अपडेट मैंने आपको कर दी, दोनों लेवल बता दिए कहाँ कहाँ पे एंट्री बनेगी। थोड़ी सी रिस्की हो सकती है क्योंकि ये ब्रेकआउट हुआ है, इसका हाई भी टूटा है, लेकिन इस हाई के ऊपर कैंडल ने क्लोजिंग नहीं दी है। तो यहाँ पर 4 आवर्स पर मैंने जो आपको दिखाया है आपको उसके अकॉर्डिंग वहाँ पर ट्रेड करना है, ठीक है। यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर ट्रेड करना है। अभी देखो यहाँ पर एक एम पैटर्न भी बन रहा है, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता तो प्राइस नीचे भी आ सकता है, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट करना, मेरे ख्याल से यहाँ पर 88 सेंट पर जब आएगा प्राइस तो मैं फिर अपडेट करने की कोशिश करूँगा। बस यहाँ पर मैंने आपको ये आपकी नज़र में डाल दिया है, अभी आपको यहाँ पर बीच में एंट्री नहीं लेनी है। काफ़ी लोग क्या करते हैं, जैसे कि मैंने आई ओ टी एक्स की अपडेट की थी, उसमें वो लेवल ब्रेकआउट हुआ नहीं, लोगों ने एंट्री बना ली, तो वो नहीं करना है आपको, सेफ साइड करना है। इसको देखते रहो, 88 सेंट पर अगर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझको बता सकते हो, वैसे मैं खुद उस पर नज़र रखूँगा। और जैसे ही यहाँ पर एंट्री पॉइंट हमारा बनता है, क्योंकि यहाँ पर देखो अगर कि वॉल्यूम पे एक डाइवर्जन है और यहाँ पर आरएसआई पर भी एक डाइवर्जन है और यहाँ पर ये एम पैटर्न है, तो मैं भी यहाँ पर मैं भी प्राइस नीचे इस लेवल को ब्रेक करके नीचे भी आ सकता है, लेकिन यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ बनी है क्योंकि इसने एक बड़े टाइम फ्रेम का हाई तोड़ा है तो प्राइस ऊपर जा सकता है, ठीक है। दोनों ही चीज़ें मैंने बता दी। 88 सेंट तक तो आपको कुछ करना नहीं क्योंकि प्राइस अभी नीचे आ रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि 88 सेंट तक आना चाहिए, 100% आना चाहिए और उसके बाद वहाँ पर एक एंट्री बन सकती है। 88 सेंट या उससे थोड़ा सा 90 सेंट, 92 सेंट, इस तरीके से प्राइस को आना चाहिए। तो सैंड बॉक्स की यहाँ पर डिटेल्स अपडेट हो गई। काफ़ी लोग परेशान हैं क्योंकि इसका प्राइस तेज़ी से ऊपर की तरफ भागा था और वहाँ पर टॉप पर जाकर लोगों ने एंट्री ली, अब वहाँ थोड़ा सा नीचे आ रहा तो पैनिक हो रहे हैं। तो अभी यहाँ पर आपको पैनिक नहीं होना है, थोड़ा सा समझदारी से काम लेना, होल्ड करके रखना है इसको। अगर होल्ड करे हो तो फिर आपने ऊपर पे ले लिया तो फिर आपके सामने रास्ता ही यही बस बचता है कि आपको होल्ड ही करना है, ठीक है। तो फिलहाल अब चलते हैं ethereum के ऊपर।
देखो ethereum पर आ गए, ज़बरदस्त ब्रेकआउट हुआ है और ये ब्रेकआउट होने से पहले मैंने आपको ये सेटअप बना कर दिया था, ठीक है, जिसमें मैंने आपको दो पैटर्न दिखाए थे। एक तो ये हॉरिजॉन्टल रेंज में है, यानी हॉरिजॉन्टल रेक्टेंगल बॉक्स में है, और दूसरा इस तरह से एक राइजिंग वेज बना रहा था। तो मैंने वहाँ पर क्या बताया था कि ये इसका ब्रेकआउट हो सकता है ऊपर के साइड। ऊपर के लेवल भी मैंने यहाँ पर आपको दिए थे, दो ही लेवल दिए थे उस वक्त, three thou three thirty eight hundred और फोर्टी फोर हंड्रेड, ये दो लेवल मैंने दिए थे कि इसके आसपास प्राइस जाता दिख सकता है। देखो अभी तो इसने ब्रेकआउट लिया है, अभी तो पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त। और ethereum को लेकर इसलिए भी ज़्यादा बुलिश हूँ क्योंकि ethereum 2.0 जब से आया है तो उसके बाद से जो वहाँ पर जो सिस्टम मैंने एक वीडियो में आपको बताया था ना कि जिस तरीके से ट्रांजैक्शन पहले माइनर्स को ट्रांजैक्शन फ़ीस ज़्यादा मिलती थी, आप लोगों को महंगा पड़ता था, अब वो चीज़ें बदल दी गई हैं और वो कुछ Ethereum time to time burn होते रहेंगे। तो काफ़ी एक महीने के अंदर ही काफ़ी सारे ethereum बर्न हो चुके हैं और ethereum की एक लिमिटेड क्वांटिटी है, लिथियम ethereum की जो सप्लाई है वो एक लिमिटेड सप्लाई है, ज़्यादा नहीं है। तो इसमें मुझे ऐसा लगता है कि बिटकॉइन के बाद अगर कोई cryptocurrency अभी भी अगर आप देखोगे तो बिटकॉइन के बाद दूसरे नंबर पर आता है और ये हमेशा वैसे ही रहेगा और कोई बड़ी बात नहीं है कि बहुत ज़बरदस्त रिटर्न बिटकॉइन की तरह दे सकता है, बीस हज़ार, तीस हज़ार, दस हज़ार यूएस डॉलर तक आने वाले टाइम में हमें दिख सकता है। देखो अभी बड़ी बात लग रही है, अभी बड़ी बात इसलिए लग रही है क्योंकि पैंतीस सौ यूएस डॉलर के आसपास है, लेकिन लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ मैं। अभी तो देखो यहाँ पर इसने ब्रेक कर दिया है, दोनों चीज़ों को ब्रेक किया है, इस रेक्टेंगल बॉक्स को भी ब्रेक किया है और इस राइजिंग वेज को भी ब्रेक किया है। तो प्राइस यहाँ पर लगभग अड़तीस सौ, चवालीस सौ यानी थर्टी एट हंड्रेड और फोर्टी फोर हंड्रेड, और उसके बाद ऊपर के लेवल देखकर होश उड़ जाएंगे मेरे भाई। देखो मैंने छः हज़ार का भी लेवल दिया था पिछले वीडियो में, मैंने छः हज़ार का लेवल भी दिया था, तो जो कि यहाँ पर अभी एज it is वैसे ही लगा हुआ है, लेकिन अगर इसके ऊपर भी हम जाते हैं तो एट्टी एट हंड्रेड तक भी पहुँच सकते हैं। तो ये हो गई ethereum की बात। यहाँ पर आपको ये अभी हो सकता है काफ़ी लोगों को लग सकता है कि बहुत बड़ी बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन ethereum का जिस तरीके से वर्जन चेंज हुआ है उस उसके बाद जो वो चीज़ें उसमें हो रही हैं बहुत ज़बरदस्त होगा आने वाला टाइम ethereum का। और ethereum का ऑल टाइम हाई की बात करोगे तो ये है फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास। इसको ब्रेक करेगा, इसको पहले टेस्ट करेगा आकर, जो चीज़ें होंगी देर से होंगी। लॉन्ग टर्म के लिए ethereum को रख लो थोड़ा बहुत। ये मैं सजेस्ट कर रहा हूँ आप सभी को कि एडवाइस है हमारी तरफ से कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए पूछते हो कौन कौन सी cryptocurrency, तो सबसे पहली cryptocurrency आज मैं बता रहा हूँ ethereum को रख लो। थोड़ा बहुत आपके पास ज़्यादा फंड नहीं है, दस परसेंट ethereum ले सकते हो, पाँच परसेंट ले सकते हो, जितना भी ले सकते हो। तो बिटकॉइन का भी यही था, एक वक्त वो था कि जब बिटकॉइन को दस हज़ार बिटकॉइन दिए गए थे एक पिज़्ज़ा ख़रीदने के लिए, तो उस टाइम बिटकॉइन की वैल्यू क्या थी। आज भाई एक एक परसेंट और दो दो परसेंट बिटकॉइन के लिए लोग तरसते हैं कि मुझको मिल जाए।
तो यहाँ पर ये चीज़ समझो मेरे भाई, ये ethereum की बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट। और यहाँ पर आपको ये चीज़ मैंने पहले बता दी थी, इसीलिए बोलता हूँ कि जो लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक और वीडियोस को देखते हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर हमारा काम अच्छा लगता है, क्योंकि दोस्तों काम बोलता है, ठीक है, मेरी शक्ल नहीं बोलेगी, मेरा सेटअप नहीं बोलेगा, मेरा काम बोलेगा, ठीक है। एक शेर यहाँ पर सुनाना चाहता हूँ कि नींद तो दर्द के बिस्तर पे भी है आ सकती, नींद तो दर्द के बिस्तर पे भी है आ सकती, उनके आगोश में सर हो ये ज़रूरी तो नहीं, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं है किसी भी चीज़ को, अगर आपके अंदर कोई क्वालिटी है, आपके अंदर वो कैपेबिलिटी है, तो उसके लिए आपको सेटअप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सेटअप मेरे पास आप लोग देखते होंगे ज़्यादातर मेरे वीडियोज़ में कि सेटअप ज़्यादा ज़बरदस्त नहीं दिखाया जाता है, लेकिन जो भी अपडेट होती है स्ट्रॉन्ग तरीके से करता हूँ, पूरी तरीके से एनालाइज कर लेता हूँ चीज़ों को, उसके बाद करता हूँ। तो दोस्तों अगर मेरा चैनल पसंद है, मेरा वीडियोस पसंद हैं, तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना ज़्यादा से ज़्यादा, और इस चैनल को आगे बढ़ाने में सहयोग प्रदान करना। कैसे करोगे? अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से शेयर करोगे वीडियोस को, हमारे चैनल्स को। तो चलो दोस्तों मुझको इजाज़त दो, इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। जब तक के लिए नेक्स्ट अपडेट मिलता हूँ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।